अपन पढ़ते हैं हिमाले का अपवात अंतर है और हिमाले के अपवात अंतर में अपन पढ़ते हैं गंगा नदी का अपवात अंतर भारत की कोण सी नदी है राष्ट्रिय नदी भारत की सबसे पवित्र नदी भारत में इसे राष्टे नदी कब गोशित किया गया था? 2008 में 2008 में इसे राष्टे नदी गोशित किया गया था और इस गंगा नदी में जो डॉल्फिन मचली पाई जाती है कौन सी मिचली? डॉल्फिन मचली उसे 2009 में राष्टे जल्य जीव गोशित किया गया है आप देखते हैं गंगा नदी के बारे में भारत की सबसे ज़्यादा अपवहात अंतर वाली नदी लगवग 6 लाख वर्ग किलोमेटर छेतर है इसका अपवहात अंतर के अंतर है और कुल लंबाई कितनी है पच्चिस सो पच्चिस किलोमेटर दो हजार दो सो पच्चिस किलोमेटर देखो शुरुआत करते हैं गंगा नदी जो है वो दो धाराओं से मिलकर बनती है एक का नाम अलक नंदा और दूसरी का नाम भागिर्टी क्यों सी चल रही है अलक नंदा जो है अलक नंदा जो नदी है वो कौन से ग्लेशर से निकलती है सतोपत हिमनद से सतोपत हिमनद से निकलकर आगे जब बढ़ती है तो इसमें एक दूसरी नदी आकर मिलती है जो इसकी साहिक नदी है उसका नाम है दोली गंगा और दोली गं आकर मिलती है अलग नंदा में विश्णु प्रियाग नामकिस्तान पर फिर जब अलग नंदा यहां से आगे बढ़ती है तो एक और साइक नदी आकर मिलती है और वो कौन सी है नंदा किनी और नंदा किनी जहां पर आकर मिलती है वो जगह है कौन सी नंद प्रियाग फिर उनों नदियों के बीच से भागिरती और अलक नंदा के बीच से एक नदी ओर आती है जो केदारनाथ के पास से निकलती है और उस नदी का नाम है मंदांकिनी एक तो है नंदांकिनी और एक है मंदांकिनी जहां अलक नंदा में मिलती है उस जगे का नाम क्या है रुद्र प्र और फिर आगे जब बढ़ती है तो इसमें दूसरी जिसे मुख्य गंगानदी का रूप माना जाता है हना अगर अपन पढ़ते हैं कि गंगानदी कहां से निकलती है तो अपन भोलते हैं गंगोतरी हिम्नद से निकल कौन सी नदी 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 गंगोतरी हिम्नद पढ़ता कहां पर है उ्ट्रॉक में अउत्रा खंड beta उत्रकाशी जिला उत्ձरकाशी जिला में गंगोतरी हिम्नद के पास गोंक χ् effort ए नदी नदी कौन सी बहागिरती नदी जब इसमें अलक नंदा आकर मिल जाती है और दोनों जब मिलती है वो कौन सा इस्तान है देव प्रियाग और देव प्रियाग पर जब ये दोनों मिलती है तब इसे क्या कहा जाता है गंगा नदी कहा जाता है सही है तो देव प्रियाग तक आ गए है कॉन सी पृयाग तक देव पृयाग से पहले विष्ट्ठू पृयाग शुदू पृयाग इन्दू पृयाग पृयरण पृद्धर पृयाग और पृया इसके बाद में आएगा पृयाग與 राज यानि की प्रियाग का राजा प्रियाग कहते हैं दो नदियों का जो संगम होता है उस जगे को है ना और प्रियाग राज जिसका पुराना नाम क्या था इलहाबाद तो यहां से आगे बढ़ते हैं देव प्रियाग के बाद में हरी दुआर में आती है और हरी दुआर के बाद में यह मैदानों में प्रिवेश करती है मैदानों में प्रिवेश करने के बाद में फिर यह उत्राखंड से उत्तर प्रदेश में प्रिवेश करती है कौन से राज्य में और भारत में सब से ज़्यादा जो राज्य को कवर कर रही है वह राज्य भी कौन सा है उत्तर प्रदेश में आगे जब यह बढ़ती है तो उत्तर से यानि कि क्या बोलेंगे इसके बाई और से जिदर नदी का flow होता है मैंने बता है जिदर नदी का flow होता है उस नदी के according अगर अपन चलेंगे तो अपना जो left और right होगा उसी के according बाया क्या होगा नदी कैसे बह रही है इधर बह रही है तो बाया कौन सा होगा जो उपर से आ रहा है और दाया कौन सा होगा जो नीचे से जा रहा है तो बाहिए और से उत्राखंड से एक नदी आकर मिलतीय जिसका नाम है राम गंगा और यह राम को परदेश में यूपी में रूतर प्रदेश में कंno eg के बाद में फिर इसमें साइक नदीया कर मिलती है जो इसकी सबसे बड़ी साइक नदी कि इसका नाम क्या है यमुणा नदी कहां से निकलती है उत्रा खंड के बंदरूच पहाड़ी पर मुनोत्री हिमनद से निकलती है और मुनोत्री हिम pedals और कौन से इस्थान पर मुराद गंजड़ के इसतान पर मिलती है चंबल-णदी मद्य प्षे ओर्जिनेट होती है निकल दी है तो मध्यद प्रदेश केг माहु क्षेतर से निकलती है प्र राजस्तान में चितोड़ने प्रवेस करती है कहां से 84 गड़ से और फिर ये आगे कोटा स्वाई मादू इसके अलावा दोलपूर करूल इधर बैटे वे फिर उतर परदेश में आकर कहा मिल जाती है मुराद गंजाग नामकिस्तान में फिर जब यमोना नदी आगे बढ़ती है तो इसमें एक नदी और आकर मिलती है कोण सी बेतवा और ये निकलती है विंजाचल परवतमाला से और फिर आगे जब बढ़ती है तो इसमें एक नदी और आकर मिलती है जिसका नाम है केम और ये सब के सब नदीया आकर मिल जाती है कहाँ पर प्रियाग राज में कौन सी नदी पर? गंगा नदी में मिल जाती है दोनों मुख्य नदीयां मिल गए आपस में फिर आगे बढ़ते हैं जब गंगा नदी फिर आगे बढ़ती है तो इसमें यूपी में ही एक नदी और आकड मिलती है जिस पर लखनव नगर बसा हुआ है और उस नदी का नाम है गौमती नदी निकलती है उत्तर प्रदेश के पीली भीत से फुलहारी जील है यहाँ पर कौन सी जील है फुलहारी जील से निकलती है गौमती नदी यह है उत्तर भारत की एक पहली नदी है जो मैदानी छेतरों से परनेकों निकलती है और बाकि contempor' परवर्टों से निकलती है। मेदानी चेतर्व से निकलती है। कौन सी ? इसए और भी लिए त्वलिए आखे निदिया मिलती है। पहली जो नदी आती है वो कौण सी है गागरा कौण सी गागरा नदी आती है एक तो सारदा से और एक गागरा सारदा इसकी प्रमुक साइक नदी है और दोनों आकर मिलती है बिहार के छपरा नामके स्थान पर का पर मिलती है छपरा नामके स्थान पर फिर आगे चलते हैं तो नामें त्रिसूल गंगा और गंडग का सब्धिकर्ध क्या होता है अज्टा गंडग नदी आकर मिलती है कहाँ पर सोनपुर में सोनपुर कहां पड़ता है पटना के पास बि-e-r में अच्छा फिर आगे चलते हैं तो इसमें दाई वोर से एक नदी आकर मिलती है जो में आकर इसमें मिलती है फिर आगे बढ़ती है गंगा नदी तो इसमें एक उपर से बाई और से आकर एक नदी मिलती है जिसका नाम है कोशी जिसे सोरो ओप बिहार भी कहा जाता है जो बिहार में कुख्यात है किसलिए बाड लाने के लिए बिहार में कुख्यात है कोशी नद पस्ति मंगाल में जब प्रवेश करती है तो इसमें एक सबसे पूरों में आकर मिलने वाली नदी मुख्य गंगा नदी में सबके लाष्ट में पूरों में मिलने वाली नदी कौन सी है महानंदा महानंदा निकलती है दारजलिंग पहाडियों से और जहां पर महानंदा और गं हैं मिलकर एक हुईती ना वैसे ही पुने गंगा नदी पुने दो धाराओं में बढ़ जाती है और एक धारा जो होती है जिसे हुगली कहते हैं और एक धारा जिसे पदमा कहते हैं सही है हुगली नदी में जो हुगली नदी कॉलकता से होकर कॉलकता इसके किनारे बसा हुआ है हुगली नदी के किनारे कॉलकाता है अच्छा दामोदर नदी यहां से निकलती है और यहां से निकलकर जारकन से निकलने के एक का नाम है जमुना जिसे भारत में कहते थे अपने ब्रह्म पुत्र और दूसरी ये कौन सी मेगना ये दोनों जाकर इसमें मिलती है और फिर लाश्ट में ये कहां गिरती है बंगाल की भाड़ी ये है भारत की सबसे लंबी नदी जिसकी लंबाई है 2525 किलोमीटर भारत की राश्टी नदी भारत की सबसे पवित्र नदी अच्छा देखते हैं कौन कौन से राज्य में कितना बहती है पहला राज्य कौन सा आएगा देखो इसकी दिशा कैसी रहेगी पहले दिशा देखते हैं सबसे पहले ये नदी किस दिशा में बह रही है दक्षन की और फिर इस फिर दक्षनी पूरवी फिर पूरव और फिर लास्ट में दक्षिन और फिर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाते वे बंगाल के खड़ी में गिर जाती है कौन सा है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा क्यों है इसका नाम सुंदरवन क्योंकि यहां पर सुंदरी नाम आपका कौन सा यूकेु उत्राफन में कितने किलोमेटर बैती है उत्राखन में 220-0-3 तेकरती है फिर इसके बाद में आता है यूपी यूपी में सबसे ज़्यादा कितनी पचास है क्या एक हजार चार सो पचास किलो मेटर फिर इसके बाद में आता है बिहार बिहार में कितनी बैती है चार सो पैतारीस किलो मेटर और फिर इसके बाद में आता है पसी मंगाल पसी जढ़े कोंट से राजय में बह रही है उत्व प्रदेश में अरो सबसे कम कुम पह रही है उत्रा खंड में तो यहा निकल रहे हैं फिर दोनों यह चलकर आगे बढ़ी इसमें पहले कौन सी यह मुना फिर आई गोंती फिर आई घागरा फिर गंड़क कोशी सौन फिर महानदा इदर नीचे दामोदर इदर जमुना और पदमा और लास्त में बंगाल के खाड़ी तो यह है गंगा नदी का इसमें प्रमक रूप से देखो यहाँ पर एक फरक्का योजना चलाए गई है यहाँ पर डीवीशी दामोदर घाटी कारपोरेशन यहाँ पर प्रियोजना चलाए गई है इसे कहते थे बंगाल का सोक तो इसे कहते थे अब कहते हैं क्या अब कहते हैं क्या इसे नहीं क्योंक है और इधर बिहार का सो किसे काते हैं कोशी नदी को अच्छा चंबल नदी पर भी बांद बनाए गए नंग शार बनाए गये एक बांद कहां पर है मदियऔर कौन सा व्यान का और तीन बांद कहां पर है राजस्तान में दो कोटा में और एक चित तोड में तो गंगा नदी तंत्र कंप्लीट भारत का जो राष्टिय जली जीव कौन सा है जाल फीन में चले क्लेर है अच्छा आगे बाद में देखते हैं अब आप उतार लो